हेलो पीपल विल्कम बाक ये वीडियो का फोकस रहेगा कि civil services का prelims कैसे क्राक करें prelims बहुत ही एक essential stage है जहां पर most of the people they go back home उनको next year के लिए दुबारा त्यारी शुरू करने पड़ती है last year 7,78,000, 7,80,000 people applied उसमें से मान लो चार लाख लोग पेपर देने आया होंगे प्रिलेम्स का चार लाख में से सिर्फ 15,000 they got through बाकि 3,85,000 उनको next year के वेट करनी थे दुबारा प्रिलेम्स लिखने के लिए तो odds are heavily against तो इसलिए प्रिलेम्स के बारे में जानना essential है और एक और बात हैं जानने कि कि प्रिलेम्स बहुत ज़र मुश्किल है, प्रिलेम्स असान है प्रिलेम्स असलिए क्योंकि number of books जो आपको पढ़ने है वो बहुत ही काम होती है, limited होती है, बहुत ही factual है और and secondly since CSAT आने से यहां पर predictability exam की बढ़ जाती है आपको थोड़ा सा exam पर control बढ़ जाता है unlike means तो prelims पर फोकस करेंगे और जो first time start करें उनके थोड़ा सी guidelines है यहां पर कि कैसे कैसे चलना है prelims के regarding पहली बात तो यह कि जब आप first time को topic पढ़ते हैं तो आपको लगता है कि आपको बात समझने आ रही है यह क्या लिखा क्या हुआ को समझने आ रहा है आपका background नहीं है यह चीज कैसे लिखिए समझने आ रही है Chinese लगती है तो कोई बात नहीं सबको लगती है वो बार बार पढ लेकिन make sure that slabus is finished और slabus जो आपने किया है वो रिवाइज हो जाए re-re-re-re-read and last do not be satisfied easily keep looking for more okay strategize करते हैं थोड़ा सा थोड़ा process समझेते हैं पहले तीन से जीज आपको बता यहोगा prelims होती है फिर जो qualify करेंगे mains फिर qualify करेंगे लोग जो interview और इस सब को दिमाग में रखते हो एक tentative timeline बनाने चाहिए timeline कि कैसे timeline कैसे बनाएंगे हम timeline बनाएंगे keeping in mind जो last exam हमने crack करना है अ Mains assuming we let's say December में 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 तो हमें sure करना है कि एक महीना पहले तक November 1st week या फिर October के last तक हमारा syllabus सब खतम हो जाए और उसके पहले सारे notes और सब कुछ बना हुआ हो topics जो बहुत lengthy topics से सब underlined हो तो इस तरह से हम timeline को backtrack करते है if you can follow me कि December उसके एक मीना पहले मैंने रखा कि मैंको सारी चीज़े रिवाइस करनी है इसलिए October end तक मैंने सोचा कि सब खतम करना है उसके खतम करने के लिए मुझे क्या क्या चीज़ें कप-कप करनी होंगी accordingly I'll draw a timeline तो इस तरह से ही आपको चीज़ें अपनी करनी है प्री को अगर आप टागेट रखते हो तो प्री से पहले कब-कब आपको क्या खतम करना है कौन सा टेस्ट कब देना है accordingly timeline ड्रॉ करने ज़रूरी है planning is essential हर बंदे का अपना अलग plan होता है तो make sure you have your own plan prelims फोकुस करते हैं पहले next video में we'll do mains, mains की बारे में बात करेंगे general studies और aptitude test दो चीज़े हैं prelims में और secret क्या crack करने का secret बहुत ही चाता है एक मुश्किल चीज़ बता रहा हूँ आपको में relevant books पढ़नी है और tests देने है that's it किसी को बताना मत general studies अब इसमें पढ़ना क्या है बहुत extremely simple है पांच books पढ़नी होती है अगर आप पांच books बार बार पढ़ सकते हो guaranteed है आपको pre crack हो जाएगा पॉलिटी के लक्षमी कांत अब ये books कैसे पढ़नी है वो हम देखेंगे अगली slides में सिरफ ये आपको पांच books खरीदनी है उसके सिवा जो खरीदना चाहो आपकी शर्दा है वो तो History की Spectrum Modern India खरीदनी होती है Modern India, History की Modern India not any other book Spectrum की, Economy की Ramesh Singh Geography की Plus One Plus Two NCRTs, Economic Biodiversity की ICIC की 9th Standard की किताब आती है Environment को लेके और एक net से IUCN की latest list डाउनलोड करनी है ताकि पता लगे कि कौन से कौन से Animals Extinct हो गए है कौन से होने वाले हैं कौन से Endangered हैं थोड़े से Notes भी फॉलोग करने पढ़ेंगा अब किसी Institute के अभी देखेंगे आगे Science के लिए Newspapers Hindu का Science section आता है वो follow करो It's okay नहीं करो को तब भी काम देल जाता है And current phase के लिए Newspapers लेकिन थोड़ा प्री के लिए यहां पर एक और यहां पर essential बात है कि प्री में Newspapers फोकस करना बहुत essential नहीं है प्री के लिए अगर आपका फोकस प्री है अभी और लेट से आप प्री से धाई तीन चार महिने दूरो सिरफ तो फोकस प्री हो जाना चाहिए और प्री के लिए Newspapers इतना essential नहीं है Newspapers काम आएगा आपका means में ओके बुक्स कैसे कवर करनी है पॉलिटी की लक्षमी कांत प्रहाप्स ता मोस्ट इंपॉर्ड़न बुक दाइड दूरिंग यूर कोर्स इसका शब्द आपको यादोना चाहिए कौन सा आर्टिकल कब कहा क्या कहता है सब आपको यादोना चाहिए multiple times पढ़ने पढ़ेंगे first reading time लेती है क्योंकि बहुत ही lengthy book है तो इसलिए थोड़ा जोर लगाके थोड़ा हिम्मत बांद कर आपको एक्जाम ये book पढ़ने पड़ेगी for example let's say first reading में आपको 20 दिन लगते हैं second reading में I'm sure 10 दिन लगेंगे third reading और कम धाया तीन दिन लगेंगे तो इसलिए multiple reading चाहिए इस book की और इसके छोटी सी छोटी बातों को आपको memorize करना है बहुत essential है and memory is fragile trust me आपको लगेगा कि मैंने अभी याद किया तमको फिर भूल गया it's okay हर किसी को भूल गयाता it's okay बस बार बर पढ़ते रहना है history के लिए तीन पार्ट से हैं इसके ancient, medieval and modern ancient बहुत वास और time-consuming है मैंने कभी prepare ने किया मैंने पिछले दो बार से प्री दिया है और इंटर्व्य भी दिया है इस बार तो इसलिए मैं बता रहा हूँ ancient का बहुत जारूल नहीं है जो पढ़ना होगा सर्फ वो बता रहा हूँ दो चीजें फोकस करना है आपने बुद्धिजम पर और जैनिजम पर NIOS की साइट पर जाओ और उनकी वहां से जाके PDFs डाउंडोड करो बुद्धिजम और जैनिजम पर Similarly Medieval Medieval भी बहुत क्लटरड है कोई डिनस्टी आ रहे है जा रहे है बहुत तंग हो जाओगे अगर आप धंक से पढ़ते हो और याद भी हो जाएंगे Modern ये है सबसे important बार-बार पढ़ना पढ़ेगा Modern Spectrum की Modern India किताब पकड़ो पूरी cover to cover एक-एक शब्द रट लो लोग कहते हैं कि नहीं essential topics पढ़ने चाहिए ये वो and all मुझे लगता कि पूरी किताब पढ़ने चाहिए इसमें बहुत सारे events है चोटे बड़े साब events एक-एक event आपको याद होना चाहिए और तब भी मुझे लगता कि ये book एनफ नहीं है फिर आपको test series जॉइन करने पढ़ने पढ़ने test series में सवाल आएंगे उन सवालों को भी याद करना चाहिए इसी तरह से history prepare होती है economics रमेज सिंग की book खरीदो और almost सारी book पढ़ लो कुछ-कुछ chapters आपको बीच में पढ़ने चाहिए जैसे कुछ chapter आ जाता कभी insurance पर chapter आ गया taxing structure पर chapter आ गया वो आपको पता है कि नहीं required आपको आइडा मिल जाएगा कौन से चीज में पढ़ने चाहिए कौन से नहीं नहीं पढ़ना चाहिए concepts पर ध्यान देना है prelims is for concepts current events पर थोड़ी नज़र रखनी है और current events से ही driven questions आपको एक्जाम में आएंगे for example last year cad बहुत जा नुज में था कि cad की problem यह होगी वो गया mains में भी सवाल आया pre में भी सवाल आया और जो pre में सवाल आएगा थोड़ा सा वो factual basis वाला होगा थोड़ा सा static concept वाला होगा तो इसलिए cad के बारे में जब आपको पता है cad की बहुत बात हैं और ये newspaper में प्रिमेट ट्रिगर चाहिए होते हैं आपको कि करंट इवेंट से कोई ट्रिगर मिलेगा आपको और एक्जामिनर को और वो उस पे कोई conceptual question में आतेगा एक और चीज पढ़ने हैं आपको economic survey quickly review कर लेना economic survey के notes वगरा market में मिल जाते हैं उसमें नहीं नहीं तो उसमें जाते हैं चांसे होते हैं कि एक्जाम में आ जाए दोसर थेरह में तो नहीं आई बारा में आई थी तो उसमें जैसे लास्ट यह 13 के economic survey में टर्म थी फिस्कल मार्समेंशिप expected थी कि पूछ ले कि क्या होती है finance minister ने टर्म यूज की थी यह 12th की NCRT पढ़नी है अपने और एक दिन लगता है पूरा पढ़ने में अगर आप 10-12 खंटे लगाते हो इसमें जो important concepts को अंडलाइन करके और दुबारा दुबारा पढ़ना होते हैं कई-कई चीजे आपको रिसे लास्टे साइकलोन था बहुत ही फेमस हुआ था तो आपको साइकलोन के बारे में सब पता होना चाहिए चांसित हाई है कि साइकलोन एक्जाम में आएगा मेंस में आया भी था वो प्री और मेंस के दौरान बीच में आया था इसलिए मेंस में नजर आया साइकलोन का question तो इसलिए आपको current event based जो चीजें है उन पर तो नजर रखनी रखनी है क्योंकि उनके हिसाब से questions ट्रिगर होंगे जो आएंगे प्री में तो अकबार ऐसे रैंडम ली नी पढ़ना होता बस उसमें देखना होता कि इस concept से जो अकबार में जो ये news आई है जो खबर आई है इससे कौंसा static concept trigger हो सकता है वो आपको जानना है science and tech बहुत ही tricky question बहुत ही tricky aspect exam का science and tech as such कोई किताब कोई कुछ नहीं दिला सकता आपको number इसमें थोड़ा common sense पर rely करना है थोड़ा अपने आपे विश्वास रखना है जो multiple choice जो आजकल जो question आ रहे हैं जितने भी उनमें ऐसा होता है कि 5-6 options दी होती है आपको पूछते हैं लोग पढ़ते हैं मुरुनाल की side भी पढ़ सकते हैं मुरुनाल की side पर बहुत अच्छे-चे concepts दी हैं science के लेकिन overdue कर देते हैं वह सभी मुरुनाल में biodiversity बहुत overdue की हुई है तो आप पढ़ोगे उसमें 50 page काम उसमें आधा page भी नहीं आएगा तो थोड़ा सा खुद पर रिलाए कर सकते हो आप बट नेवर्दलेस पढ़ते रहना इसेंचल है environment biodiversity static concept इसमें एक्जाम में टेस्ट हूँ है रिसेंटली ICI-CA की class 9 की environment की book खरीदो market में zirox मिल जाती है उसको पढ़ो पहले तो static concept अच्छे हो जाएंगे आपके और उसके बाद IUCN की site पर जाओ latest red list पढ़ो उसमें देखो कि कौन इंडिया के regarding कौन सा उसमें animal list में आ गया है कौन सा animal list से निकल गया है and all and all तो यह last 2 सालों से UPSC बहुत स्ट्रेस दे रहा है इस लिस्ट पर तो इसके बारे में आपको पढ़ोन अच्छी अच्छी धंग से और कोई latest अगर कोई आपने देखे है कोई conference event कोई national park आ गया है wetland कोई conference हुई है किसी को लेके रामसर convention हुई है कुछ भी हुआ है मुझे नहीं पता जो भी आपको एक बार मनेजर आते है उसका थोड़ा ट्राक रखना पड़ेगा और उसके बारे में आपको सवाल पूछे जाएंगे geography और environment biodiversity काफी overlap कर रहे है आजकल तो इसलिए आपको थोड़ा ध्यान पड़ेगा अ पारेंदर मोदी ने क्या कहा या फिर अर्विन केजरिवाल ने क्या जवाब दिया उसका वो अपको बता ही है चाहिद कि वो करन्ट इवेंट नहीं होते किसी भी ऐसे concept को बार जानना आपको किसी भी आपको बार में बता है कोई static concept की बात हो रही है इस particular news में concept किसका हो सकता या हो सकता है कि कोई history की बात हो रही हो for example 1913 में गदर मुवमेंट हुई थी तो 2013 में expected था कि गदर के बार में बात हो गी और ऐसे आपको बता होगा कि 150 थे इंवर्ट एथ 155 वो किसी का birthday आ गया 150 किसी का कुछ हो गया तो newspapers में उनको regarding articles आते रहते हैं and all तो आपको उसके कोई नजर रखनी होती है किसी science की process के बारे में बात हो रही है या फिर किसी ऐसे सवाल के बारे में बात हो रही है जिसमें factual merit is जो थोड़ा fact driven है जो थोड़ी इसमें fact छुपा हुए तो इन चीज़ों पर नजर रखनी है आपने हर एक news को follow नहीं करना sports etc ये नहीं आते एक् के हैं they can skip this part और लेकिन थोड़ा towards the end वीडियो को forward करकर करके देख लेना लेकिन जो नहीं हैं engineering background से जनोंने aptitude में इतना काम नहीं किया हुआ भी उसके लिए मेरे चैनल में बहुत सरे वीडियो अलड़ी है sleepy classes में उनको एक particular order order में follow कर लो तो इसलिए काफी helpful हो सकता है अरिहंत की book मैंने सुनया काफी अच्छी book है अरिहंत की book से आप follow up questions कर सकते हो आप मुझे सवार लिख के बेश सकते हो I'll try to solve them तो ऐसे शुरुआत ऐसे कर सकते हैं वेदिक math से शुरू करो वेदिक math 1 & 2 थोड़ा सा math का डर खतम हो जाता है math का डर खतम करना जरूरी है क्योंकि exam में जो सवार आते हैं वो काफी असान होते हैं मुश्किल नहीं होते हैं लेकिन लोग solve नहीं करते हैं उनको लगते हैं कि math से डर लगता है कि solve नहीं होगे उनसे solve हो जाते हैं सब भी solve करते हैं लोगों के 170, 180 नमबर आ रहे हैं C-SAT में 200 में से तो कुछ तो reason होगा न और divisibility rules ये तीन वीडियो पहले follow करो थोड़ा math का डर हटाओ उसके बाद question solve करो and try to increase your calculation speed उसके बाद जो important topics हैं उनको करो उन पर काम करो जिनको काम करने से बहुत जा benefit होगा time and work का video देखो time speed distance का video and profit and loss बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं recently इन से और math का I'm sure math का proportion बढ़ेगा gradually with time थोड़ा सा humanities के लोग उसको प्रोटेस्ट करते हैं लेकिन बढ़ेगा ही और थोड़ा सा अपना confidence बढ़ाने के लिए ratio proportions के videos नंबर सिस्टम के थोड़ी से videos देख लेना आप यह इसी order में है you can take a snapshot of this particular page और इसी order में आप follow करें और उसके बाद यह concepts अभी remainder theorem last digit probability यह अभी नहीं देखे गए हैं लेकिन with passage of time CSAT tough होगा और इसमें यह questions आएंगे ही आए CAT पहले बहुत सिंपल बेसिक सवालों पर टेस्ट किया करता है ग्राजुली यह सभी concepts आने शुरू होगए अब उससे तो बहुत आगे निकल गए हैं अलजब्रा हायर लेवल अलजब्रा तो सिम्लर पाटर्न फॉलो करना ही होगा क्योंकि कोचिंग इंस्टिट्यू उट्स और अपनी questions भाब आप पोस्ट कर सकते हैं मैं try करोंगा जल्दी सल्दी reply करने की मैं reply करता भी हूं लेकिन हर question कर reply ने कर पाता बट I'll try to keep up Okay मैंने कॉंसा कॉंसा material follow किया था मैं किसी को कोई market नहीं कर रहा हूं कोई किसी को कुछ नहीं किसी को मैंने follow किता I'm just telling you that प्रिलिम्स के लिए तो political Lakshmikanth follow की थी historical spectrum और crack IES कर के कोई किसी के booklet होती ही मैंने क्योंकि संस मैंने first time मैंने शुरुआत की थी मैंने शुरुआत की थी मैंने उसी से बुक से शुरू की थी बिपन चंदरा पड़ने के बाद मुझे टीज़े नहीं थी तो मैंने यह दू बुक्स पड़ी और मुझे काफी बेनिवेट हूआ और मैंने इसी पे mark किया हूँ किया हूँ तो मैं बार-बार यह बुक्स पड़ता हूँ एकॉनमी के लिए अगेन रमे सिंग और जी के नोटे मेरे पास लेकिन रमे सिंग मुझे लगता है मोड़न एनाफ है जी के नोटे में थोड़ा करंट आसपेक्ट मिलता है बुरे नोट नहीं है यह अच्छे नोट निखाद आपटी और निखाद काम आएंगे इन्वायमेंट बाइवर्मेंट ब्रीवर्श्टी पर यह अपको मैंने बताया वही आईसे के लिए निख लिस्त है और जी के नोटे के नोटे इसमें चन्वेंशन और बहुत कुछ जी आवशा थोड़ा थोड़ा कॉनदेंस म मुझे तो मज़ा आता है बहुत सारी चीज़ें पढ़के तो इसलिए मैंने उसको फॉलो किया था लेकिन इतना बेनिफिट नहीं हुआ उसका ओवरॉल टेस्स सीरीज में आपको इस पर्टिक्लर आस्पेक्ट पर आपको बहुत ज्यादा काम करना पड़ेगा टेस्स सीरी जॉइन करना बहुत जलूरी है आपको सारी लक्षमी कांत याद हो गई लेकिन जब एक्जाम में क्वेश्चन आता है आपको वो पर्टिकुलर कॉंसेप्ट याद ही नहीं आ रहा होता है या फिर आपको कुछ कॉंसेप्ट आटमाटिकली मेमरी कुछ और यह बता रही होती है तो इसलिए टेस्ट्री तो इसलिए जरूरी यह जोइन करना थोड़ा सा इसको वही बोलते है कि अवेकनिंग यू फ्रम दस्लीप यह आपको जगाएगी बार बार नंबर काम आएंगे तो अपना पढ़ने बढ़ जाओगे जो मैंने जॉइन की थी है वो करियर लॉंचर की आठ के टेस्ट दिये थे बहुत ही अच्छ टेस्ट थे और जो एक्जाम में जो क्वेश्चन आये थे काफी सिमिलर लाइन पे थे तो काफी हल्प में लिए काफी कुछ आपको बेनफिट मिलेंगे सियल के टेस्ट सरी से जी के मैंने लगाई थी फॉर जीएस ये शायद मेरे ख्याल से करते भी ये सीट के लिए तो जीएस के टेस्ट से उनकी काफी टफ थी मेरे नंबर बहुत ही काम आता है तो इसी के कारण पढ़ना पढ़ता है दिल करता हा क्या और पढ़ो वाजी राम की टेस्ट सरीज मैंने एंड्रोल तो नहीं की थी लेकिन मैंने क्विस्टिन उसके सॉल्फ किये थे घर बैठकर खुदी सिरफ यही बुक्स आपको अगेन हम रिपीटिंग लक्षमी गांत, स्पेक्टरम की मॉडर्न इंडिया रमेश सिंग, जोगर्फी की एंसी आर्टीज, मुरुनाल की साइट, और न्यूस्पेपर्स, अगर आप यह ढंक से फॉलो करते हो, प्री होगा ही होगा सिसाट तो विट टाइम करना ही पड़ेगा, अर्यहंत के बुक्स खरीद लेना, I have heard, that's a good book, बहुत जादा, यहां वहां कोचिंग इंसिटूट बागल हो जाओगे, यहां वहां भाग कर, कोई इतनी ज़ुरुत नहीं होती, सिरफ यह ढंक से फॉलो करो इसको, और आप और एक दूसरे से सवाल पूछो, that's it, that is the key, closing notes पर सिरफ यही बात कहना चाहूँगा, कि बहुत रेरली आपके से अंसर को रेकिशोर होते हो, तो थोड़ा से educated guess मारना इस ओके, थोड़ा तुक्का मार सकते हो, क्योंकि otherwise questions attempt नहीं होंगे, questions attempt नहीं होंगे, तो for example, अगर 100 questions GS क आपने 50 attempt किये, क्योंकि आपका बाकिशोर नहीं है, 50 attempt किये, उसमें से मान लो कि आपके 40 होंगे, तो chances बहुत कम हो जाएंगे, 80 number लेकर, वहाँ पर आपका CSAT पर प्रेशर बहुत बढ़ जाएगा, कि CSAT पर आपको अच्छा परफॉर्म करना ही होगा, last year cutoff was 230 something, I'm guessing, but it's not out but I'm guessing, तो CSAT पर बहुत pressure बिल्ड हो जाएगा, तो make sure कि यहाँ पर GS में attempt अच्छा हो, अच्छा GS का attempt आपको थोड़ा pressure off कर देगा, of the CSAT, बहुत साथ टेस्स के exam दो, automatically you are bound to clear, जो बहुत ज़़ा test देगा GS के, उसके अच्छे number आने guaranteed है, और जो जिनको रखते कि CSAT में अच् देखर जाना, थोड़ा speed build होती है, और थोड़ा feeling आती है कि exam की, otherwise exam में जाके बैठोगे, आपके सवाल पूरे complete नहीं हो पाएंगे, 7-8 सवाल अगर आपने CSAT के छोड़ दी है, ASC में से, तो काफी नुकसान है यह, and of course do it, because you should, because you deserve it, thank you.